चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार में क्या कहता है, एक बार समझ लेते हैं फिर ये करेंगे। कहता है कि Prashant on a departmental store four department, इसके डिपार्टमेंट फोर हैं, एक डी वन है, एक डी टू है, एक डी थ्री है, एक डी फोर है, ठीक है। And following information to department, और आपको जानकारी सिर्फ कितने डिपार्टमेंट का दे रहे हैं, दो डिपार्टमेंट, एक है हमारा क्लॉथ और एक है गारमेंट। तो दो डिपार्टमेंट की जानकारी है, क्लॉथ और गारमेंट, क्लॉथ एंड गारमेंट, ठीक है, क्लॉथ एंड गारमेंट। थोड़ा सा ऐसे रिड्यूस कर देते हैं, चलो ठीक है। अब आगे क्या कहता है भैया, ओपनिंग स्टॉक दे रखे हैं दोनों के, परचेज दे रखे हैं, सेल्स दे रखे हैं, तो लिख लेते हैं टू ओपनिंग स्टॉक कितने कितने, सात हजार, सत्तर हजार, परचेज दे रखे हैं एक दस और एक दो बीस, एक बीस। इसके बाद सेल्स दे रखा है और सेल्स दे रखा है दो लाख और दे रखा है हमें दो लाख। इसके बाद डायरेक्ट एक्सपेंस दे रखा है तो यहीं आएगा पंद्रह हजार और बीस हजार। आगे कहता है total indirect expense entire business with four department पंद्रह हजार, यानी इन सभी के डिपार्टमेंट का इनडायरेक्ट एक्सपेंस हमें गिवन है दैट इज पंद्रह हजार, और हमें दो डिपार्टमेंट का यहाँ पे दे के चलना है। कहता है which allocate in proportionate turnover of each department, कहता है जो कि सभी डिपार्टमेंट के टर्नओवर के बेसिस पे होगा, यानी सेल्स रेशियो में बांटेंगे इनडायरेक्टली कहा जाए तो। Except one fifth of indirect expense which are allocated equally, कहता है जो इस में से हमें वन फिफ्थ को अलग कर देना है, दैट इज हमारा कितना हो गया तीन हजार, यानी अब बच गए हमारा समस्या बारह हजार। तो कहता है turnover of each department except one fourth of each indirect expense which we allocated equally, यानी जो तीन हजार रुपए है ना इसको तो इक्वल बांट दो चारों में, और जो बारह हजार बच गए उसको कैसे बांट दो, रेशियो में। कौन से रेशियो में, सेल्स रेशियो में। The sales remaining to department चार सत्तर, यानी हमारा दो डिपार्टमेंट का सेल तो पता चल गया और बाकी के दो डिपार्टमेंट का पता चल गया कितना है, चार लाख सत्तर हजार। तो अगर मैं इसको बांटूं एक्सपेंस को, एलोकेशन, तो सबसे पहले हमारा कौन सा डिपार्टमेंट है भाई, क्लॉथ गारमेंट, फिर गारमेंट और फिर अदर टू, है ना। तो इनके सेल्स अगर देख लें तो क्लॉथ का सेल्स क्या था हमारा, दो पाँच दो पच्चीस, है ना, दो लाख पाँच हजार इसका सेल है, दो लाख पच्चीस हजार इसका सेल है और चार लाख। इन सभी को जोड़ते हैं तो टोटल सेल्स आ जाता है हमारा नौ लाख। और हमें बारह हजार एक्सपेंस को बांटना है, तो हम बारह हजार को कैसे बांटेंगे, बारह हजार इंटू में दो लाख पाँच हजार डिवाइडेड बाई टोटल, यही होता है रेशियो में बांटने का तरीका, ठीक है। तो बारह हजार इंटू में दो लाख पाँच हजार, तो ये आ गया सत्ताईस सौ तैंतीस। ऐसे ही दूसरे में बांटेंगे बारह हजार इंटू में दो लाख पच्चीस हजार और डिवाइडेड बाय नौ लाख, ये आ गया तीन हजार। ऐसे ही बांटेंगे हम बारह हजार इंटू में आपका आ जाएगा चार लाख सत्तर हजार और डिवाइडेड बाय नौ लाख, ठीक है, तो चार सत्तर, ये आ गया बासठ सौ छियासठ। इन सभी को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा बारह हजार। तो इसको बांट दिया, ठीक है। तो हमें तो कौन से एक्सपेंस है ये, ये एक्सपेंस है हमारे इनडायरेक्ट, तो हमारे पी एंड एल में जाना चाहिए। तो यहाँ तक तो ये रख देते हैं, पी एंड एल में आ जाएगा टू इनडायरेक्ट एक्सपेंस। तो पहले वाले डिपार्टमेंट का कितना आया हमारा सर, सत्ताईस सौ तैंतीस और तीन हजार, है ना, सत्ताईस सौ तैंतीस और तीन हजार, ठीक है। बाकी को उसने बोला था बराबर बांट दो, तो साढ़े सात सौ सात सौ, तीन हजार बचे थे ना बाकी, उसको तो सात सौ पचास इसमें, सात सौ पचास इसमें, और बाकी दो में बट जाएगा पंद्रह सौ रुपये। तो बाकी दो की तो जानकारी हमें दे ही नहीं रहे, ठीक है ना। आगे क्या कहता है पढ़ते हैं।
Rate of gross profit calculate without preference share to direct expense. मतलब कहता है जो हम रेट ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट बता रहे हैं, rate of gross profit calculate without reference to direct expense, मतलब इस डायरेक्ट एक्सपेंस को छोड़ के जो आपका ग्रॉस प्रॉफिट है वो बता रहे हैं, इस डायरेक्ट एक्सपेंस को। यानी यहाँ पे हमारा ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, हमारा 25% टू डिपार्टमेंट का। कहता है गिव टू डिपार्टमेंट 25% एंड 30% respectively. Prepare department trading account for the period year ended 31 March 2021। ठीक है, ट्रेडिंग अकाउंट बना रहे हैं। Calculate gross profit to department separately, इन दोनों डिपार्टमेंट के सेपरेटली बनाने। Also calculate closing stock of the respective department and their net profit, तो क्लोजिंग स्टॉक भी बताना है। तो सबसे पहले अगर हम ग्रॉस प्रॉफिट निकालें तो ग्रॉस प्रॉफिट किस पे काम करता है सर? ये तो सेल्स पे होता है। तो जीपी दे रखा है, इसका कितना दे रखा है 25, तो 2,05,000 पे कितने परसेंट, 25%, दैट इज इक्यावन दो सौ पचास। ठीक है, इसके बाद दूसरे का 2,25,000 का कितने परसेंट है, 30%, सड़सठ पाँच सौ। तो अब व्हाट ऑब्वियस है, अगर ग्रॉस प्रॉफिट आ गया तो इधर जो भी बैलेंसिंग फिगर निकलेगा वो क्या होगा, जो पूछा है क्वेश्चन ने। लेकिन बोला है क्लोजिंग स्टॉक को निकालते समय पे आपको ध्यान रखना है, इस एक्सपेंस को नहीं इंक्लूड करना है। यानी अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक निकालूं इमेजिनरी, तो एक तो ये जोड़ूँगा, ये जोड़ूँगा, ये नहीं जोड़ूँगा, ये जोड़ूँगा और उसमें से सेल्स माइनस करके निकालूं। समझे बात आप? ठीक है, तो 70,000, 1,10,000 प्लस इक्यावन दो सौ पचास और माइनस में 2,05,000। तो देखिए आपका क्लोजिंग स्टॉक आ गया छब्बीस दो सौ पचास। कितना क्लोजिंग स्टॉक आ गया? तो इसके अंदर मैंने ये वाला पार्ट नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? वैसे तो लेना चाहिए, लेकिन क्वेश्चन ने खुद बोल दिया है एक्सेप्ट करके। ठीक है, ऐसे इसका लूँगा मैं 45,000, 1,20,000 और सड़सठ पाँच सौ माइनस दो लाख पच्चीस हज़ार। ये चेक करिए कितना आ रहा है, 7500। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, फाइनली टोटल कर देंगे तो हमारा जो आना होगा वो आ जाएगा। तो अब देखोगे तो हमारा ये टोटल मैच ही नहीं होगा कभी, क्योंकि दोनों साइड ऑल्दो मैच हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ मैच होने में प्रॉब्लम है, क्योंकि इसका टोटल कुछ और इसका टोटल, क्योंकि हमने इसको बीच में गैप दिया। तो इस सिचुएशन में ना हमें इनडायरेक्ट एक्सपेंस को ना ग्रॉस प्रॉफिट जब निकालेंगे तो ये जो है ग्रॉस प्रॉफिट तो आ गया, लेकिन हमारा सही से नहीं निकल पाया। अगर मैं टोटल करूँ दो लाख पाँच हजार, दो लाख पाँच हजार प्लस में छब्बीस दो सौ पचास माइनस में सत्तर हजार माइनस एक दस और माइनस पंद्रह हजार, तो ये हमारा आ रहा है छत्तीस दो सौ पचास। तो मैं एक ऐसा काम कर सकता हूँ कि मैं इसको ना दो हिस्से में बांट देता हूँ। दो हिस्से में बांटने का मतलब है सर, ये जो जीपी है सिर्फ इस जीपी को यहीं तक बोला गया है टू डिपार्टमेंट का, give to department gross profit, जो कि हमने निकाल लिया। इसको हम या तो यहाँ पे छोड़ दें, ये मैच नहीं करो, सीधा ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ ले जाओ बाय जीपी और इसके बाद टू बी कंटिन्यू करो, या फिर आपको क्या करना है, इस एक्सपेंस को उठा के एक और कॉलम बना लो, ये आपका मेमोरेंडम ग्रॉस प्रॉफिट है, दूसरा अलग से ग्रॉस प्रॉफिट है, या वो भी नहीं बन रहा तो हमें ग्रॉस प्रॉफिट एक वर्किंग नोट में निकाल लेना चाहिए। कैसे निकालना चाहिए वर्किंग कैपिटल में ग्रॉस प्रॉफिट? जैसे कि यहाँ पे मैं ग्रॉस प्रॉफिट निकाल दूं, कौन कौन सा डिपार्टमेंट है सर, क्लॉथ डिपार्टमेंट और गारमेंट डिपार्टमेंट। तो ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, इक्यावन दो सौ पचास और सड़सठ हजार पाँच सौ। अब इसमें से माइनस एक्सपेंस, क्योंकि ये एक्सपेंस तो माइनस नहीं हुआ ना अभी, क्या माइनस कर दें हम, पंद्रह हजार, और क्या माइनस कर दें, बीस पाँच सौ, तो ये ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा। तो ये आ जाएगा छत्तीस दो सौ पचास, सड़सठ पाँच सौ माइनस में बीस पाँच सौ, फोर्टी सेवन आ गया। अब नेट प्रॉफिट बोल रहा है तो नेट प्रॉफिट में भाई ये दोनों माइनस कर दो इनसे। तो अगर ये आप वर्किंग नोट ऐसे कर सकते हो तो आप ऐसे करके दिखा सकते हो, या फिर आपने ये ग्रॉस प्रॉफिट निकाला है, इसको ग्रॉस प्रॉफिट को हटाओ, ये सिर्फ रफली निकाल लिया, अब फाइनल ग्रॉस प्रॉफिट निकालो आप, ठीक है ना, दैट इज बीस पाँच हजार छब्बीस दो सौ पचास, ये आ गया दो इकतीस इकतीस दो सौ पचास, दो इकतीस दो सौ पचास और माइनस में सत्तर हजार छत्तीस दो सौ पचास, और यहाँ पे आ जाएगा हमारा सैंतालीस हजार। यानी वो जो परसेंटेज दे रखा है वो परसेंटेज दे रखा है विदाउट डायरेक्ट एक्सपेंस। तेईस, अब जीपी यहाँ लिख लो छत्तीस दो सौ पचास और यहाँ से क्या निकाल लो, नेट प्रॉफिट, ठीक है, यहाँ से निकाल लो नेट प्रॉफिट छत्तीस दो सौ पचास टू नेट प्रॉफिट माइनस सत्ताईस तैंतीस माइनस सात सौ पचास, ये आ गया हमारा बत्तीस सात सौ सड़सठ। चेक करो, दो डिपार्टमेंट का जो पूछा है। माइनस सैंतीस सौ पचास, ये आ गया हमारा तिरतालीस दो सौ पचास, दो सौ पचास, ठीक है। ये था हमारा क्वेश्चन फोर। तो वन भी कर लिया हमने, आ, वन तो सिंपल था, टू वीडियो डल गई है, थ्री वीडियो डाल दिया है, फोर्थ अभी कर लिया और फिफ्थ का भी वीडियो डाल दिया है। इसके बाद सिक्स कराएंगे। सेवन में क्या है, होमवर्क कर सकते हैं क्या? सिक्स कराऊंगा तो सेवन ऑटोमेटिकली हो जाएगा। एट्थ भी हो जाएगा। चलिए इसको नोट कर लीजिए आप।